इस वक्ती बड़ी खबर आपको बता दे, मीटिंग में मुकलबास्तिक अशोग गहलोथ शामिल है, इसके लावा कॉंग्रिस टोर से अर्विद्दर सिंग लवली मोहन प्रकाश भी मीटिंग में मौजूद है, आम आद्मी पाजी की तरफ से संदीप पाठक बैठक में शामि हो चुके हैं. जो है वो ना भी सफलो, क्योंकि पंजाब में एक त्योरी ये भी है कि अगर आम आद्मी पार्टी और कॉंग्रेस अलग-अलग लड़ें तो इंडिया ब्लॉक के पास ही पंजाब की सारी सीटे रहेंगी, लेकिन अगर ये दोनों कॉंग्रेस और आम आद्मी पार्टी एक की पंजाब की कॉंग्रेस की पंजाब यूनिट के चीफ बार-बार कहते हैं कि मुझे कहा गया है कि आप सारी की सारी सीटो पर तयारी करें और हम सारी सीटो पर तयारी करें, कोई अलाइंस का अभी तक हमें इंडिकेशन नहीं दिये गया है, ये बात मैं तब की बतारी हू जब Alliance को लेकर के Congress Party की जो National Alliance Committee है वो अपनी report जो है वो सौपने वाली थी Congress के अध्यक्ष मलिकारजुन खरगे को पर देखना होगा कि क्या इसी formula पर आम आदमी party और Congress जाते हैं कि अलग-अलग लड़ें ताके जो anti-incumbency vote है state का वो divide ना हो और सारी की सारी सीटे जो है वो इंडिया ब्लॉक में ही रहें या इंडिया के जो गटक दल है उन्हीं के पास major जो सीटो का चंक है या votes का जो चंक है वो जाए एक formula तो यह है दूसरा formula यह है कांग्रिस पार्टी जिस तरह से कह रही है कि क्यूंकि सारे आठ के आठ सांसद उनके पंजाब से हैं और कांग्रिस पार्टी कोई भी सीट छोडने के mood में नहीं है वहीं आमाद्मी पार्टी अपने assembly elections का पॉपार्मनल जोरेश चीक है इंतसार और करते हैं अर्विन केजरिवाल ने कल राद गुजरात में रैली की और इस दौरान उन्होंने कहा कि भरूच से पार्टी विधाय कर चैतर बसावा लोग सुभा का चुनाब रड़ेंगे आखिर बाचीत से पहले ही आमाद्मी पार्टी उमीदवार का ऐलान कर कॉंग्रस को आमाद्मी पार्टी क्या संदेश देना चाहती है पहले आप सुनिए केजरिवाल का बयान दोस्तो आज मैं एलान करना चाहता हूँ आमाद्मी पार्टी की तरफ से आने वाले लोग सुभा चुनाओं में भरूच सीट से चेतर वसावा लोग सुभा का चुनाओं रगेंगे भासकर हर पार्टी अपनी कमफर्टेबल पोजीशन देखती है और इसलिए अर्विन केजवाल ने भरूच से अपने उमीदवार के नाम का ऐलान कर दिया लेकिन जब अलाइंस में चल रहे हैं पार्टी तो फिर अलग से इस तरीके से समय से पहले नाम का ऐलान कर देना मेसिजिंग क्या है अधिये अलाइंस बेसक एक साथ हुआ है लेकिन सभी पुलिटिकल पार्टी को अपना फ्यूचर देखना है और अपना लक्ष देखना है इस हिसाब से लगभग सारी पुलिटिकल पार्टियों ने अपने हिसाब से तयारी कर रही है आम आदमी पार्टी के मुख्या जिस भरूच सीट की बात कर रहे हैं वो पहले से ही पार्टी इस बात को लेके तयार है कि वहां से चैतर बसावा को चुनाव लड़ाये जाएगा और ये फैसला पहले ही हो चुका है जहां तक गठवंधन का सवाल है तो ये मान के चलिए कि गठवंधन में जो सीट शेरिंग की बात हो रही है वो मुख्य तोर पे दिल्ली को लेके हो रही है पिछले दो लोग सभाचनाव में साथ के साथ सीट भारती जनता पार्टी जीत के यहां से जा चुकी है वोट परसंटेज देखें तो वो भी 50 फिस्दी से जादा है इस लिहाज से दोनों ही पुलिटिकल पार्टी को यह लगता है कि उनकी सरकार है वहां मजबूत इस्थिती में पार्टी है ऐसे में नुकसान उनका वहां पे होगा तो इस हिसाब से एक यह त्योरी दी जा रही है कि केरला में जैसे अलग-अलग चुनाव की बात की जा रही है वो लगभग मान चुके हैं कि हम लोग अकेले चुनाव लड़ेंगे, अलग-अलग चुनाव लड़ेंगे, भरते जनता पार्टी यहां पे कहीं से सीन में नहीं है, लेकिन इसके साथ-साथ आमादी पार्टी का दावा होगा गुजरात के लिए भी और साथ में गुवा के ल आमादी है